दोस्तों, खुशी राम भाई का कमेंट आया है कि सर थन की धार टाइट है, थन फटे है। तो दोस्तों, इस भाई के जो पशु है उसको दो समस्याएं हैं। एक तो उसकी जो थनों की धार है वो टाइट है, थन से बहुत पतली धार आ रही है, और दूसरा थन फट जाते हैं, सर्दियों में कई पशुओं के थन फट जाते हैं। तो समस्याएं दोनों ही बहुत ही गंभीर है, लेकिन आप चिंता ना करें, Shishpal Malik है तो don't worry, tension नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो ये जो खुशीराम भाई की दो समस्याएं हैं कि एक तो ये कि उनका जो पशु है उसके थनों की धार टाइट है, बहुत पतला दूध आ रहा है, बहुत पतली धार आ रही है, और दूसरा ये कि उसके थन फट रहे हैं, सर्दियों में फट ही जाते हैं थन। तो चिंता न करें, पूरा पक्का इलाज है और इलाज भी आपकी रसोई में है दोस्तों, कहीं बाहर से आपने कुछ खरीद कर नहीं लाना है। दोनों जो समस्याएं हैं दोनों का इलाज आपके घर में मौजूद है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shishpal Malik और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today Farming Zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर ले।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि खुशीराम भाई का मैसेज आया, उनकी जो पशु है उसको दो दिक्कत है। एक तो ये कि उसके जो पशु के थनों की धार है वो बहुत ही टाइट है, थनों से बहुत बारीक धार आ रही है, बहुत पतली आ रही है। और दूसरी समस्या ये है कि उसके पशु के थन फट गए हैं। तो पहले पहली समस्या का इलाज मैं आपको बताता हूँ, जो कि उसके थनों की धार बहुत ही पतली आ रही है, बहुत ही टाइट आ रही है। तो उसको कैसे मोटा करना है, कैसे आम भाषा में बोले तो फोका करना है, या तो फिर मतलब इजी करना है, आसान करना है, मोटा करना है। तो दोस्तों, इसके लिए आपने क्या करना है, आपने पहले 150 ग्राम उड़द की दाल लेनी है। उड़द की दाल धोई हुई नहीं लेनी है, छिलकों समेत लेनी है।
तो दोस्तों उसको आपने रात को नमक वाले पानी में भिगो देना है और सुबह उसको पानी से निकालकर मोटा दरदरा पीस लेना है। जी हाँ, मोटा दरदरा पीसना है, पीसकर बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं करना है, मोटा दरदरा पीसना है, ये ध्यान रखना है। फिर दोस्तों आपने उसमें 50 ग्राम मीठा सोडा मिला देना है और फिर उसमें 50 ग्राम सादा नमक आपने मिला देना है। तो दोस्तों ये जो आपका उपाय है वो तैयार हो गया। ये अब कैसे देना है, ये आपने जो आप अपने पशुओं को दाना मिश्रण खिला रहे हैं, दलिया वगैरह या फीड बंटा जो भी खिला रहे हैं, उसमें मिलाकर आपने देना है। दिन में एक ही टाइम देना है और ये लगातार पाँच से सात दिन ही आपने देना है। सात दिन से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं देना है, नहीं तो फिर थनों की धार इतनी मोटी हो जाएगी कि थन टपकने लगेंगे, या तो फिर इतनी मोटी धार हो जाएगी जो देखने में भी भद्दी लगेगी। तो ये ध्यान देना है, ये पाँच से सात दिन ही आपने देना है, सात दिन से ज़्यादा नहीं देना है। तो दोस्तों जो आपके पशुओं की धार है, चाहे गाय हो चाहे भैंस हो, जो उसकी टाईट धार है, जो उसकी पतली धार है, वो मोटी हो जाएगी, फोकी हो जाएगी, इजी हो जाएगी, आप आसानी से उसका दूध निकाल सकते हैं। तो ये जो आप अपने पशुओं को दाना मिश्रण खिला रहे हैं या फीड बंटा खिला रहे हैं, उसमें मिलाकर पाँच से सात दिन ही देना है। आपके पशुओं की धार मोटी हो जाएगी, टाइट नहीं रहेगी, इजी आसान हो जाएगी, फोकी हो जाएगी, आसानी से आप उसका दूध निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अब बात आती है दूसरी बीमारी। दूसरी बीमारी क्या है कि जो भी उसकी गाय है या भैंस है उसके थन फट रहे हैं। तो दोस्तों ये सर्दियों में कई पशुओं के साथ होता है कि उनके जब दूध निकालते हैं तो उनके थन फट जाते हैं, तो इसमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसके लिए एक बिल्कुल आसान सा तरीका है जो कि आपके घर में मौजूद होगा। तो दोस्तों आपने एलोवेरा का पौधा देखा होगा जो कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये एलोवेरा का पौधा, आपने इसका एक पत्ता ले लेना है और उस पत्ते से आपने थोड़ा सा गुदा निकाल लेना है छील कर अंदर से। तो दोस्तों ये कितना लेना है, जो जितने आपके पशु के थन पटे हैं उसके हिसाब से लेना है भाई, कि उस पर आसानी से पूरे पे लग जाए। तो ये एलोवेरा का गुदा आपने लेना है, उसमें उतनी ही मात्रा में हल्दी पाउडर मिला लेना है। हल्दी पाउडर दोस्तों जो हम खाते हैं वो ना ले, जो मोटी गांठों वाली हल्दी होती है वो बाज़ार से ख़रीद कर ले आए और उसको कूट कर रगड़ कर उसको बारीक पाउडर बना ले, वो पाउडर आपने मिलाना है। तो दोस्तों इन दोनों चीज़ों को आपने मिला देना है, एलोवेरा का गुद्दा और हल्दी का पाउडर।
तो ये एक पेस्ट सा तैयार हो जाएगा और इस पेस्ट को आपने जो आपके पशुओं के थन फटे हुए हैं, मतलब पहले आपने पशुओं का दूध निकाल लेना है दोनों टाइम, और दूध निकालने के बाद फिर ये आपने फटे हुए थनों पर लगा देना है पेस्ट, एलोवेरा का गुद्दा और हल्दी पाउडर का जो पेस्ट है वो। तो दोस्तों ये भी आपने पाँच से सात दिन ही लगाना है, मतलब जब तक आपके जो पशुओं के थन फटे हुए हैं वो ठीक नहीं हो जाते तब तक लगाते रहें। तो इससे आपके पशुओं के फटे हुए थन बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते का टाइम लगेगा। और दोस्तों अगर एलोवेरा का पौधा आपके नज़दीक में नहीं है तो आप इस उपाय की जगह सरसों का तेल भी लगा सकते हैं। जी हाँ, सरसों के तेल में थोड़ी हल्दी मिलाकर उसका पेस्ट सा बनाकर वो भी आप इस एलोवेरा के गुद्दे की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे भी आपके पशुओं के थन बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और आगे फटेंगे भी नहीं। तो दोस्तों इस भाई की दो समस्याएं थी, दोनों का इलाज मैंने आपको बता दिया। आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, पूरी डिटेल्स बताऊंगा, उसका पूरा सौ में से सौ परसेंट हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा। तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक से भी ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दूसरे पशुपालक भाइयों के साथ, ताकि वो भी वीडियो से जानकारी लेकर फ़ायदा उठा सके और अपने पशुओं की जो छोटी मोटी समस्याएं उनका खुद घर पर ही इलाज कर सके। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।